आज हम लोग बात करेंगे आदतों के बारे में दोस्तों आदतों का हमारे जीबन में काफी बड़ा रोल होता है एक तरब जहां अच्छी आदते आपके इमेज को बनाती है तो दूसरी तरब बुरी आदत आपके इमेज को बिगाड के रख देती है लेकिन आज हम लोग ऐसे आदतों के बारे में बात करेंगे जो आपके उमर को कम करती है याने आपको जवान दिखाती है तो कौन सा वो आदत है? सबसे पहली आदत है हर रोज सुभा को उठके अपने सरीर को डिटॉक्स करना तो आप डिटॉक्स कैसे करेंगे? आप किसी भी तरह का डिटॉक्स जूस का इस्तेमाल कर सकते हो चाहे हो भेजेटेबल जूस हो या फ्रूड जूस हो इसके अलाबा स्रीप आप गुनगुना गरम पानी में सहत और निम्बू मिलागे इसे भी डिटॉक्स जूस के तरह इस्तेमाल कर सकते हो अगर वो भी ना मिले तो आप गुनगुना गरम पानी ही शिरिप पी सकते हो इससे आपका सरीर डिटॉक्स हो जाता है लेकिन डिटॉक्स करने की ज़रूरत क्या है? हम लोग दिन भर जो खाना खाते हैं उसमें काफी सारा पेश्टी साइट और केमिकल होता है वो हमारे सरीर में जाकर हमारी सरीर को टॉक्सीन से भर दिता है और गंदेगी फैलाता है इससे कई बिमारी होती है यहां तक की कैंसर जैसे घातक बिमारी होने का भी खत्रा बना रहता है साथी लोग कम उमर में बुड़े हो जाते हैं जब आप अपने सरीर को डिटॉक्स करेंगे तो आपके पूरे सरीर से टॉक्सीन डिलीज हो जाती है और उसके साथ साथ फ्री रेडिकल्स घटता है और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेज भी कम होता है जो आपके स्कीन में निखारपन लाता है और स्कीन में ग्लोइंग होता है और साथी आपके इमिनेटी सिस्टेम बहतर होता है और आपके सरीर के हर एक औरगान अच्छे से काम करता है जिसके बज़े से आप हेल्दी रहते हो और उमर दराज होते हो दूसरी आदत है हर रोज सुभा को उठके अपने लिए दिन का एक प्लैन तयार कर लेना किसी भी काम को अगर आप प्लैन से करोगे तो आपका काम भी पूरा हो जाएगा और बे बज़ा तनाव भी नहीं होगी हम लोग अक्सर ये गलती करते हैं बिना प्लैन का जब कुछ काम करने के लिए जाते हैं बहुत सारा रुकावट आती है काम भी अच्छे से नहीं होता और बेबजा तनाव को भी जेलना पड़ता है अगर आप दिन बादिन ऐसे प्लैन बनाएंगे लोग तो महिना का प्लैन, साल का प्लैन, पांस साल, दस साल का प्लैन बना रेते हैं अगर आप हर रोज प्लैन बनाएंगे तो हर रोज अच्छे से काम कर पाएंगे, इससे आप जीवन में आगे भी बढ़ पाएंगे और सक्सेस्पुल इनसान भी बन पाएंगे, तो हर रोज आप सुभा को ओटके अपने लिए एक बहतर प्लैन बनाए जिसे आपको करना है हर तीसरी आदत है हर रोज सुभा को ऊठके किसी भी तरह का फिसकल ऐक्टिविटी करना आप जीम जा सकते हो आप सुभा को वाक में जा सकते हो जोगा कर सकते हो या कोई आउटडोर गेम खेल सकते हो इसे आपका कैलोरी भी बान होता है और पूरे सरीर तंदुरूस होता है क्योंकि जब भी हम लोग physical activity करते हैं हमारे पूरे सरीर में हर एक कोशिकाओ को अच्छे से oxygen मिलती है इससे पूरे सरीर तंदुरूस होता है और energetic महसूस होता है साथ ही mental health के लिए भी बेहत कारगर है क्योंकि अगर आप physical कसरत करेंगे तो आपके brain में अच्छी hormone release होती है happy hormone release होती है endorphine, dopamine, serotinin ये सब hormone, happy hormone होने के कारण आपका mood अच्छा बना रहता है तो दिन के सुरुवात में अगर आपका mood अच्छा रहेगा सेहत, healthy रहेगा तंदुरूस रहेगा, energetic रहेगा तो दिन भर आप plan के माफिक काम कर पाओगे इसलिए सुभा को उटके किसी भी तरह का physical activity करना बेहत जरूरी है और स्रीप सुभा को नहीं बलकि दिन भर आपको किसी भी तरह का activity करना है अगर आप activity नहीं करते हो इससे आपके दिमाग में negative thought आएगा जिससे आप depressed हो सकते हो दिन भर अगर आपका mood ठीक नहीं रहेगा खूस नहीं रहोगे तो आप ऐसे ही कम उमर में बुड़े हो जाओगे अगर आपने आपको जमा रखना है तो एक तीन आदत अपने जीबन में आप उतार ले उमिधा दोस्तो वीडियो आपको informative लगा वीडियो गर पसंद आया तो लाइक करे और अपने दोस्तों में share करे आज के लिए इजाज़त दे धन्नवात